आचार्य श्री नमोस्तु। अमेरिका से शीतल चंद जैन शंका कर रहे हैं कि हमारे में कमाने में एक व्यक्ति कमाता है और घर पर सभी लोग उसका उपभोग करते हैं। कई बार कमाने वाला यदि गलत तरीके से कमाता है, जो लोक व्यवहार के विरुद्ध है, तो क्या उसका परिणाम सभी लोग भोगेंगे या जो कमाता है उसका दोष उसी को है? कृपया शंका का समाधान करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
जीवन यापन के लिए धन अपने आप में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है, जिसके बिना पारिवारिक सांसारिक जीवन जीना दुर्लभ है। हर व्यक्ति को संपत्ति की आवश्यकता पड़ती है, जिससे वह अपनी क्षुधा, भूख, प्यास आदि को दूर कर सके। रहने के लिए उसे घर मिले, कोई स्थान मिले, जिससे वह एक स्थान पर रह सके। इन सब के लिए धन की आवश्यकता है। और ऐसा धन जो है नहीं मिलता है तो लोग गलत रास्ते में चले जाते हैं, गलत तरीके से धन का उपार्जन करते हैं, गलत व्यापार करते हैं, गलत काम करते हैं। और ऐसे गलत व्यापार और काम से यदि पैसा कमाते हैं तो निश्चित ही जो व्यक्ति कर रहा है उसको तो पूर्ण रूप से पाप का बंध लगेगा ही लगेगा, क्योंकि उसके भाव में जो है करुणा नहीं है, दया नहीं है, और वह क्रूरता से जो है ऐसा कार्य कर रहा है, तो नियम से जो है उसको पाप का बंध होना ही होना है। हाँ, यदि परिवार की भी उस काम में अनुमोदना है कि बेटा तुम ठीक कर रहे हो, बहुत अच्छा कर रहे हो, कोई बात नहीं, करो, नहीं करोगे तो कहाँ से हम कमाएंगे, ठीक है ना, तुम्हें करना ही चाहिए, इस प्रकार की अनुमोदना है। जैसे कि कीटनाशक दवा बनाना और उसको बेचना, ये पाप का कारण है। कितने जीवों की हत्या होगी आप सोचिए, और उसमें आप लिप्त तो है ही हैं, लेकिन परिवार वालों की उसमें अनुमोदना हो कि देखो हमारा बेटे का कितना सुंदर व्यापार है, कितना अच्छा काम कर रहा है, बहुत कमा रहा है बेटा, बहुत आशीर्वाद है, ऐसे काम करो और बढ़ाते जाओ, तो वो अनुमोदना करने वाले को भी बहुत पाप का बंध लगेगा।
सिर्फ करने वाले को ही लगेगा ऐसा नहीं है, उसकी अनुमोदना करने वाले को। हो सकता है उस परिवार में कुछ लोग ऐसे हों जो उसकी अनुमोदना ना करते हों कि नहीं यार ये काम अच्छा नहीं है, हम आधी रोटी खा लेंगे लेकिन आप ऐसा काम मत करो, हम एक टाइम का भोजन कर लेंगे पर ये कीटनाशक दवा का काम मत करो, बहुत हिंसा होती है, बहुत पाप होता है। अब वो घर छोड़ नहीं सकता है, भोजन तो उसको चाहिए ही चाहिए है, लेकिन उसकी इस कार्य के प्रति कोई अनुमोदना नहीं है। भोजन खा रहा है उसी पैसे का पर अनुमोदना नहीं है, तो उसे उतना पाप नहीं लगेगा जितना अनुमोदना करने वाले और करने वाले को लगेगा। मैं तो यही कहना चाहता हूँ, ऐसा धन क्या कमाना जिससे बहुत पाप का बंध हो। आप इतना कमा लो जिससे आपकी क्षुधा शांत हो जाए और आपका थोड़ा सा जीवन चल जाए, और ये भी ना हो सके तो आप जो है सड़कों में भीख मांग करके अपना जीवन यापन कर लो, लेकिन अपने निमित्त से कभी भी अन्याय अनीति मत करो और ना ही कोई ऐसे गलत कार्य करो जिससे बहुत जीवों की हिंसा होती है, बहुत जीवों को पीड़ा होती है। महानुभाव, दुख दिया है हमने तभी तो हमको दुख मिल रहा है आज, और हम आज फिर जब हमें ज्ञान प्राप्त है और इसके बाद भी हम ऐसा कार्य कर रहे हैं तो आगामी काल के लिए हम कितना बड़ा जो है दुख का गड्ढा खोद रहे हैं, जिसमें फिर हमें दुख ही दुख मिलना है और नरकों में जाके दुख मिलना है। तो इसलिए ऐसे कार्य मत करो जिससे बहुत पाप होता हो। जीवन यापन जरूरी है, लेकिन जीवों की हिंसा करके जीवन यापन जरूरी नहीं है।
गुरुदेव, सब जगह से भाव आता है कि हमारे मन में जो भी शंकाएं हैं उनको आप तक पहुंचाएं और उसके समीचीन उत्तर पाएं, किंतु कई बार संकोचवश या कुछ कारणवश या प्रमादवश आपके पास तक शंकाएं नहीं पहुंचा पाते हैं। कृपया हमें ऐसा मार्गदर्शन दें कि हम आपसे डायरेक्ट दर्शन कर सकें, आपसे शंकाएं कर सकें और अपने अंदर ज्ञान की ज्योति जला जला सकें। कृपया आशीर्वाद दें और हमारा मार्गदर्शन करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
शंका जिज्ञासाएं का समाधान होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए आपके मन में जो भी शंकाएं होती हैं, जिज्ञासाएं होती हैं, यहाँ पर एक नंबर चलता है स्क्रीन पर और आप उसमें ज़रूर भेजें, ठीक है ना। कोई आलस प्रमाद क्या करना, अपने ही गुरु से तो पूछना है, तो निर्भीक होकर के अपने गुरु से कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं और भैया जी को यहाँ भेज सकते हैं और आपको उचित समाधान नियम से मिलेगा। मेरा सबको बहुत मंगल आशीर्वाद है।
आचार्य श्री नमोस्तु। केसी जैन कलकत्ता से प्रश्न कर रहे हैं कि जो आज के बच्चे, छोटे छोटे बच्चे इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हैं और उनको टीवी आदि के माध्यम से अलग अलग प्रोग्राम देखते हैं और हम अभिभावक भी उस प्रोग्राम को देखते हैं। तो ऐसे एक साथ जब बैठते हैं तो एक साथ बैठने के साथ कैसा संबंध बनाना चाहिए, कैसी बात करना चाहिए बच्चों के या हम लोगों के लिए, क्या उनसे वार्तालाप करें, कृपया शंका का समाधान करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
माता पिताओं को अपने बच्चों को अच्छे संस्कार देना चाहिए। उनके सामने अपना आचरण भी बहुत अच्छा करना चाहिए, बहुत ही पवित्र आचरण होना चाहिए। उनका बोलना, बैठना, खाना, पीना, जितना भी दिन भर की जो चर्या है, अपने बच्चों के समक्ष बहुत अच्छी होना चाहिए, जिससे प्रभाव बच्चे में बहुत ज़्यादा पड़ता है। यदि स्वयं चारित्र से पतन हो गया है और ऐसे जो सीरियल हैं, जो चित्र हैं, उनको अपन देखते हैं और अपने बच्चे भी साथ में बैठे हैं तो उसका दुष्प्रभाव पड़ता है और बच्चा आगे चल कर के संस्कारहीन हो जाता है। बच्चों के सामने यदि टीवी आदि देखते हैं तो उसमें धार्मिक कार्यक्रम देखें और जो जिसमें चारित्र का जिसमें पतन ना हो, ऐसे कार्यक्रमों को देखें और ऐसे कार्यक्रम देखें जिससे पूरे परिवार को प्रेरणा मिलती है। एक दूसरे का सहयोग कैसे लें, एक दूसरे का साथ कैसे निभाएं, कैसे हम उपकार आदि करें। तो इस प्रकार के यदि कोई कार्यक्रम प्रोग्राम धारावाहिक हों तो उसे आप देखें। लेकिन जो बिल्कुल अश्लील हैं और बच्चों के मन को ख़राब करने वाले हैं, ऐसे कार्यक्रम प्रोग्राम साथ में बैठ कर के कभी भी ना देखें। इस बात को ध्यान रखें, क्योंकि बच्चे जो हैं फिर आपसे डरेंगे नहीं, भयभीत नहीं होंगे और गलत कार्य करने में, पाप करने में कभी भी वह हिचकिचाएंगे नहीं। इसलिए सभी अभिभावकों को, सभी माता-पिताओं को इस बात का नियम से ध्यान रखना चाहिए कि वो कभी भी इस प्रकार से कोई कार्य न करें और ना ही करने दें, जिससे बच्चों में बुरे संस्कार आएं।
सभी को सादर जय जिनेंद्र। पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से आप सभी की शंकाओं का नित्य समाधान आगम के अनुसार किया जा रहा है और ये इसका प्रसारण aadinath TV channel के माध्यम से हो रहा है। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार की कोई भी शंका है तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर बेझिझक भेज सकते हैं और आपकी शंका का समाधान पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से aadinath TV channel के माध्यम से किया जाएगा। तो आप हमें अपनी शंकाएं भेजें और पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से अपना समाधान पाएं और अपनी शंका का समाधान करें। जय जिनेंद्र।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री खंडेलवाल दिगंबर jain mandir, राजा बाजार, कनॉट प्लेस, नई दिल्ली एवं श्री खंडेलवाल दिगंबर jain mandir, वैदवाड़ा, दिल्ली के अंतर्गत खंडेलवाल दिगंबर जैन पंचायत, दिल्ली। जिनेंद्र जैन नरपतिया अध्यक्ष, धीरज जैन कासलीवाल महामंत्री, विजय लोहाड़िया विक्की उपाध्यक्ष, गौरव पाटोदी मंत्री, विनोद पांड्या कोषाध्यक्ष।